Numerical number 10.14 आपके पास है। In series LCR circuit, तो आपके पास L then C then R का एक सीरीज सर्किट है, connected to a AC source, उसको एक एसी सोर्स से कनेक्ट किया गया है of 230 volt, that is V R M S equal to 230 volt, L equal to बेटा आपके पास 5 हेनरी, सी इक्वल टू आपके पास गिवन है 80 माइक्रोफेरड एंड रेजिस्टेंस इक्वल टू कितना बेटा 40 ओम। फर्स्ट हमसे कैलकुलेट करने के लिए कह रहा है बेटा रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, तो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी क्या होता है, वन अपॉन में टू पाई रूट ऑफ क्या L C, one upon two pi की value three point one four under root of L five C eighty multiply ten की पावर कितना बेटा आपके पास माइनस सिक्स, एट फाइव जा कितना बेटा आपके पास फोर हंड्रेड, तो ये हो जाएगा वन अपॉन में six point two eight under root of four hundred ten की power minus six, cancel out करो, that is minus four, simplify करोगे वन अपॉन में six point two eight, four का रूट होता है टू, टेन की पावर माइनस फोर का मतलब टेन की पावर माइनस टू, रूट से बाहर आएगा, टेन की पावर माइनस टू को ऊपर लेके जाओगे plus two, that is hundred upon six point two eight का डबल आपके पास, या six point two eight multiply by two, ये कितना बेटा फिफ्टी। तो हमें सोल्व क्या करना है, fifty divide by six point two five आपके पास, ये होगा बेटा आपके पास एट। तो जो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी है वो कितनी आ गई बेटा एट हर्ज आपके पास। नेक्स्ट टू एट लेता ना, टू फाइव की जगह क्या लेना था बेटा टू एट आपके पास, fifty divide by six point two eight, seven point nine six, ये अप्रोक्सीमेट है बेटा सेवन पॉइंट नाइन सिक्स आपके पास। नेक्स्ट जो सेकंड क्वेश्चन है, impedance of the circuit and the peak value of the current at resonant frequency. Resonant frequency के ऊपर एक तो पूछा है इम्पीडेंस, आपको पता है रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पे इम्पीडेंस जो होता है वो रेजिस्टेंस के इक्वल होता है, और रेजिस्टेंस आपके पास कितना गिवन है बेटा फोर्टी ओम। और सेकंड क्या पूछा है बेटा मेरे से पीक करंट, तो आपने क्या पढ़ा है I R M S equal to कितना होता है I naught by root two. अब जब इम्पीडेंस मिनिमम है तो ये मैक्सिमम होगा, I R M S को क्या लिख सकते हैं बेटा V R M S by Z minimum, I naught by root two. मेरे से आई नॉट पूछा है तो ये होगा root two of V R M S upon में Z minimum, root two as it is, V R M S की वैल्यू कितनी है टू थर्टी और जेड मिनिमम कितना है बेटा आपके पास फोर्टी, जीरो से zero cancel out, root two की वैल्यू होती है बेटा आपके पास one point four one four multiply twenty three, ये आएगा बेटा thirty two point five two, thirty two point five two divide by four आपके पास, तो thirty two point five two divide by four ये हो गया एट पॉइंट थर्टीन। तो आई नॉट हो गया बेटा एट पॉइंट थर्टीन एम्पियर आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट मेरे से क्या पूछा गया है बेटा आपके पास, जो थर्ड पोर्शन है उसके अंदर मेरे से पूछा इन्होंने क्या, R M S value of voltage at the end of the three component of circuit. Circuit के तीन कंपोनेंट कौन है, इंडक्टेंस, कैपेसिटेंस और कौन आपके पास, रेजिस्टेंस। तो इसके अंदर वोल्टेज ड्रॉप, कैपेसिटेंस का वोल्टेज ड्रॉप और रेजिस्टेंस के वोल्टेज ड्रॉप की वैल्यू में से पूछिए। ध्यान दीजिए ये रेजोनेंट सर्किट है, तो रेजोनेंट सर्किट है तो वी एल और वी सी तो क्या आएंगे बेटा, सेम। सबसे पहले बात करते हैं V R. V R equal to होगा I R M S multiply में क्या बेटा आपके पास आर। अब I R M S कितना है, तो I R M S कैसे निकालेंगे बेटा हम लोग, I R M S होगा V R M S upon में जेड, और जेड कैसा है बेटा रेजोनेंट पे minimum. V R M S है टू थर्टी अपॉन में जेड मिनिमम की वैल्यू कितनी है बेटा forty, cancel out twenty three by four, twenty three divide by four आपके पास फाइव पॉइंट सेवन फाइव। मुझे कैलकुलेट करना है we are, तो I R M S आ गया five point seven five ampere और रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी है बेटा फोर्टी आपके पास। सिंप्लीफाई कर दो, वो तो वापस वही आ जाएगा बेटा टू थर्टी आपके पास। Five point seven five multiply by forty, two thirty. V R हो गया बेटा टू थर्टी वोल्ट। Then मेरे से क्या पूछा है, वी एल और वी सी, वो तो क्या होंगे, सेम होंगे, वो सीधा लिख सकते हैं I R M S of कितना बेटा एक्सएल या एक्सी, जो भी आप लिखना चाहो। मैंने एक्सएल लिख लिया, तो आपके पास I R M S कितना है five point seven five, XL होता है two pi of F L, five point seven five two pi की value three point one four, resonant frequency निकाल चुके हैं, अप्रोक्सीमेट कितनी है बेटा एट मल्टीप्लाई बाई आपके पास एल, सर्किट में एल कितना गिवन है बेटा फाइव, सारा डेटा मल्टीप्लाई करेंगे five point seven five multiply by two multiply by three point one four multiply by eight multiply by five, ये होगा बेटा कितना आपके पास one four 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 point four क्या बेटा वोल्ट आपके पास। तो वी एल और वी सी का अमाउंट इतना है। Copy date.